Safety Officer का जौब एग बहुत ही बेस्ट जौब है पूरी दुनिया के लिए आप किसी भी कंपनी में जाएए वहाँ आपको Health Safety Officer मिलेगा वहाँ आपको Fire and Safety Officer मिलेंगे वहाँ आपको Supervisor मिलेंगे Safety Supervisor, Safety Advisor, Safety Manager, Safety Auditor यह तमाम पोस्ट आपको देखने को मिलता है आप इंडिया की बात करिए, इंडिया से बाहर की बात करिए, गल्फ देशों की बात करिए हर कंपनी में हर जगा आपको Safety Officer मिलेंगे बगैर Safety Officer का कोई भी कंपनी, कोई भी इंडस्टियल वर्क संचालित नहीं हो सकता वह इलिगल एक्टिविटी हो जाता है और सरकार भी उस पे रोक लगाती है अर्थार बगैर Safety Officer का जॉब करना उस कंपनी के लिए बहुत ही मुश्किल हो जाता है यही कारण है कि दुनिया की हर एक MNC Company, Multinational Company, Reputated Company, National Company, International Company कि जितनी भी कंपनिया है वह अपनी कंपनी के लिए एक Best Safety Officer हायर करती है हम बाहर के देशों की बात करें, अमेरिका की बात करें, गल्प की बात करें हर जगह आपको कंपनियों में Safety Officer मिलेगा इवेन आप छोटे छोटे सिप पर भी देखेंगे, जहाज पर देखेंगे, वहां Safety Officer की जरुवत पड़ती है यदि आप Construction की बात करें, Construction फिल्ड में भी Safety Officer के आउशकता पड़ती है और एक Safety Officer यह माहिर होता है अपने उस काम में कि वह किसी तरह का नुकसान नहीं होने देता चाहे वह Material का नुकसान हो, चाहे वह Living का अर्थात मानो का नुकसान हो, मनुस्यकों कोई इंजरी हो किसी पर्षन को, किसी बैक्ति को कोई चोट इत्यादी लगे, इन तमाम चीजों के बारे में उसे बकू भी जानकारी होती है और इसी वज़ा से पूरी कप्रिया, Safety Officer को पहली Priority देती है तो Dear Students, यदि आप भी Safety Officer बनना चाहते हैं और एक बहतर जौब करना चाहते हैं तो यह मौका आपके लिए बहुत ही बेहतर है, यह तो आपको फीस में हजारों रुपए की आपकी बच्चत हो जाती है काफी बच्चत के साथ आप इस कोर्स को कंप्लीट कर पाते हैं तो आपने यदि High School की पढ़ाई पास कर लिया है, Intermediate की पढ़ाई पास कर लिया है और आप बाहर के देशों में जाना चाहते हैं या जौब करना चाहते हैं तो आपके लिए Best Course होता है Safety Officer का Course जिसमें दो कटगरी होते हैं Health Safety Officer और Fire Safety Officer आप Health Safety Officer का Course करके आप Health Safety Officer बन सकते हैं Fire and Safety Officer का Course करने के बाद आप Fire Safety Officer बन सकते हैं Manager बन सकते हैं, Supervisor बन सकते हैं जैसे जैसे आपका Work Experience बढ़ता जाएगा वैसे वैसे आपकी Post भी बढ़ती जाएगे अब रहा सवाल की Admissions कैसे होते हैं Admission लेना बहुत ही आसान है, मात्र 5 मिनट के अंदर आप अपना Course बुक कर पाएंगे पटापट अपना Mobile Phone उठाइए और Course की जो Fees है वह आप जमा कर दीजिए जमा करने के बाद College को Screenshot भेज दीजिए, अपना Certificate भेज दीजिए और फिर मुस्किल से एक से दो घंटे के अंदर आपका Indolment कंप्लीट हो जाता है और आपकी Classes सुरू हो जाती है यह Course करने के बाद आपको एक Secure Life मिलती है, एक बहतर Life मिलती है उमीद करता हूँ कि यह जानकारी आपके लिए काफी फाइदे मनसाबित होगी दूसरी बाद कि यह Course वह लोग भी कर सकते हैं जो बाहर की देशों में जॉब कर रहे हैं माना कि अगर आप सौधी में हैं, इदुबई में हैं, मलेशिया में हैं, कहीं भी आप काम कर रहे हैं और वहां से रहते हुए आप इस Course को करना चाहें, तब भी यह Course आपके लिए काफी आसान हो जाता है Online mode में आपकी पढ़ाई होती है, Regular mode में पढ़ाई होती है, Complete Assignment के साथ आपके पढ़ाई होती है और आप एक Perfect Safety Officer बन पाते हैं SST टी चूट पूरी दुणिया में एक लवता एक ऐसा Training College है, Safety College है, जिसे हर एक Company पसंद करती है और जहां के Certification को हर एक Council भी मानेता दियती है, Verified करती है तो Dear Student, Health Safety Officer बनने का सुनारा मौका है आपके पात Fire and Safety Officer बनने का सुनारा मौका है आपके पात तो देर किस बात की, अभी फटा फटा अपना Mobile उठाएं और Course को Book करें और आज से ही एक नई सुरुवात करें, एक नई तयारी करें इसी के साथ इजाज़त चाहेंगे, Next Video में हाजिन होंगे, तब तक के लिए, We see all the best, Thank you for watching, Thank you for learning